आज मैं बात करूंगा endocrine gland के बारे में, उससे जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जितने भी तरह के एंट्रेंस एग्जाम है, चाहे वो फार्मेसी को लेकर के हो या किसी भी तरह के पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम के लिए हो, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसीलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें क्योंकि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स आपको बताने वाला हूँ। साथ ही साथ लास्ट में आपको मिलेंगे इस वीडियो के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके फार्मेसी एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं। ग्रंथियाँ है यानी कि endocrine gland है, ये इन्हें endocrine gland क्यों कहते हैं? तो एक्चुअली में जो ग्लैंड्स हैं इनमें डक्ट नहीं पाया जाता, यानी डक्ट का मतलब है इनमें नली नहीं होती है। इसीलिए जब इनमें से हार्मोन निकलता है तो डायरेक्ट ये ब्लड में क्या हो जाते हैं, मिल जाते हैं और इनका एक्शन जल्दी आपको देखने को मिलता है। जैसे एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ कि ग्रंथि है थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है और ये थायरॉक्सिन हार्मोन तुरंत हमारे ब्लड में मिल जाता है और हमारे बीपी को कंट्रोल करता है। तो इस तरह से बहुत सारे ग्लैंड्स इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, आप बस अंत तक इस वीडियो के बने रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे पहले जो ग्लैंड है हाइपोथैलेमस ग्लैंड। हाइपोथैलेमस ग्लैंड का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है एग्जाम में कि इनमें कौन सा हार्मोन स्रावित होता है, तो इनमें नर्व्स हार्मोन स्रावित होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसका सबसे पहला कार्य यह है कि ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों को, जितने भी अंतःस्रावी ग्रंथि है उन सभी को ये कंट्रोल करता है। उसके बाद आती है पीनियल ग्लैंड के बारे में। पीनियल ग्लैंड जो है ये दो तरीके के होते हैं, एक होता है मेलाटोनिन और एक होता है सेरोटोमाइन। मेलाटोनिन जो है वो रात के समय हमारे स्किन को रंग को काला करता है। जैसे शाम होती है या रात होती है, हमारा स्किन देखिएगा थोड़ा उसमें कालापन आ जाता है, तो ये मेलाटोनिन के कारण होता है। और सेरोटोनिन का काम क्या है, नींद का लाना। ये जैसे ही रात को बत्तियां बुझ जाती है तो ये इस ग्रंथि से, पीनियल ग्रंथि से सेरोटोनिन नाम का जो हार्मोन है स्रावित होता है और ये हमें नींद लाने में मदद करती है। छोटे बच्चों में ये अधिक सक्रिय रहता है, इसीलिए उन्हें नींद ज़्यादा आती है। अब बात करते हैं हमारे तीसरे ग्लैंड की, वो है थायराइड यानी कि अवटु ग्रंथि। ये सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, लेकिन अगर क्वेश्चन आए कि सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम हमारे शरीर में क्या है तो वो लीवर है। और अगर क्वेश्चन आए कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि यानी सबसे बड़ी endocrine gland क्या है तो वो है थायराइड। इसका सबसे पहला काम है कि ये बीपी को कंट्रोल करता है, और बीपी को कंट्रोल कैसे करता है, थायरॉक्सिन हार्मोन को रिलीज करके। तो इसका दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि इसमें से कौन सा हार्मोन निकलता है, तो इसमें से थायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है। अब बात की जाए कि अगर किसी व्यक्ति में थायरॉक्सिन हार्मोन ना निकले तो उसे कौन-कौन सी बीमारी होती है, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो सबसे पहला है गोइटर। गोइटर में ये गले का जो हिस्सा है वो क्या हो जाता है, फूल जाता है। और दूसरा है क्रिटिनिज्म, ये बच्चों में होने वाली बीमारी है। इसमें बच्चों की जो बौद्धिक क्षमता है कम हो जाती है, उनकी बुद्धि कम हो जाती है, वे समझ नहीं पाते किसी चीज़ को। और एक होता है सबसे है, खासकर औरतों में ये बीमारी ज़्यादा होने लगती है, शरीर बहुत ही ढीला ढाला हो जाता है, वजनदार हो जाता है। अब बात करते हैं कि ये आपका जो थायराइड ग्रंथि है, इसके दो और ग्रंथि है जिसमें पाराथायराइड आते हैं और एक होता है थाइमस ग्लैंड। ये जो पैराथायराइड है, जैसे थायराइड ग्रंथि यहाँ पर होती है, इसके ठीक पीछे दाने, छोटे-छोटे दाने के बराबर होते हैं पैराथायराइड। तो ये है आपका पाराथायराइड। पीयूष ग्रंथि भी इसे कंट्रोल नहीं कर पाती है, तो पीयूष ग्रंथि जो है आपका पैराथायराइड ग्रंथि को कंट्रोल नहीं कर पाती है और इससे पाराथायरॉक्सिन हार्मोन निकलता है और इसमें कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा होती है, यानी हमारे शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस की मात्रा को ये कंट्रोल करके रखता है। उसके बाद जो एक और है थाइमस ग्लैंड। थाइमस ग्लैंड जो है वो हमारे वच में पाया जाता है। वच का मतलब होता है छाती, और इनमें प्रोटीन और लिम्फोसाइट रिलीज होते हैं। लेकिन खास बात यह है कि ये जो हार्मोन है सिर्फ 15 इयर्स तक ही निकलती है, यानी बच्चे का जब जन्म होता है उस समय से लेकर के 15 साल तक ये थाइमस ग्लैंड जो है वच में जो मौजूद होती है वहाँ से प्रोटीन और लिम्फोसाइट निकलती है। इसमें ये बात इंपॉर्टेंट है कि जब 15 साल हो जाता है तो उसके बाद ये निकलना बंद हो जाता है, इसीलिए छोटे बच्चों को बीमारियां कम होती है, उनकी प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छी होती है। एड्रेनल जो है हमारे किडनी के ऊपर पाया जाता है और एड्रेनल हार्मोन जो है वो इमरजेंसी के समय हमारा शरीर बाहर निकालता है। इसका कंडीशन यह है कि या तो फाइट करना है स्थिति को देखते हुए, या फिर फ्लाइट करना है, भाग जाना है। दोनों के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो ये हमारी उत्तेजना को बढ़ाता है और हमारे मसल को मजबूत करता है ताकि हम फाइट कर सके या भाग सके। दोनों में ही मसल्स का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ये बीपी को भी तेज कर देता है, यानी ब्लड प्रेशर को अचानक से बढ़ा देता है, गुस्सा दिलाता है और हमें किसी भी सिचुएशन से लड़ने के लिए तैयार करता है। उसके बाद बात आती है गोनाड ग्लैंड के बारे में। गोनाड ग्लैंड जो है वो एक जनन ग्रंथि कहलाती है और ये इसमें इसका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कई बार पूछा गया ये है कि सभी जो ग्लैंड है उनमें से जो हार्मोन निकलता है वो तो प्रोटीन से बना होता है, यानी जितने भी हार्मोन होते हैं वो प्रोटीन से होते हैं, लेकिन कौन सा ऐसा हार्मोन है जो स्टेरॉइड का बना होता है? तो इसका आंसर होगा जनन हार्मोन। जनन हार्मोन स्टेरॉइड के बने होते हैं और जितने भी बाकी सारे हार्मोन हैं वो प्रोटीन के बने होते हैं। तो जनन हार्मोन जो है वो दो तरीके होते हैं, एक मेल में ये हार्मोन अलग होते हैं और फीमेल में अलग होते हैं। मेल में टेस्टिस में ये हार्मोन निकलते हैं जिसमें टेस्टोस्टेरोन होते हैं और जो शुक्राणुओं को निकालने में मदद करते हैं। टेस्टोस्टेरोन जो है ये ऐसा हार्मोन है जो पेशाब में गंध में ये उत्तरदायी होता है, यानी हमारे पेशाब से जो गंध आती है वो टेस्टोस्टेरोन के कारण आती है। आप देखते होंगे कि जब आप रोड से गुजर रहे हैं तो कुछ कुत्ते जो है आपके पीछे लग जाते हैं, आप आपकी गाड़ी को, आपको समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो हुआ क्या होगा कि कोई भी जो कुत्ता है आपके गाड़ी के ऊपर में अपना टॉयलेट किया तो उसकी गंध आ गई, तो जब आप दूसरे जगह एरिया में जाते हैं तो उसे लगता है कि किसी दूसरे, तो कोई दूसरा कुत्ता आ गया हमारे एरिया में, इसीलिए वो आपकी गाड़ी के पीछे भागने लगता है और आप सोच रहे होते हैं कि आखिर ये मेरे गाड़ी के पीछे क्यों भाग रहा है। तो ये ऐसा कारण है। और एक होता है फीमेल। फीमेल में जो है ओवरी में निकलते हैं तीन हार्मोन, जो कि है एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और रिलैक्सेसिन। अब मैं बात आपको बता रहा हूँ कि एस्ट्रोजन का क्या काम है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एस्ट्रोजन का काम है पीरियड के समय ओवम को बढ़ाना, यानी ये पीरियड लाने में उत्तरदायी होते हैं। दूसरा काम जो है, दूसरा हार्मोन है वो है प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो गर्भ में जो शिशु पल रहा है उसके डेवलपमेंट में मदद करता है, बच्चे को प्रोटेक्ट करता है। अगर किसी महिला को ये हार्मोन की कमी हो जाती है तो उसका गर्भ ठहर नहीं पाता है, दो या तीन महीने में ही निकल वो जो है बच्चा बाहर आ जाता है, यानी बच्चा ठहर नहीं पाता है। तो प्रोजेस्ट्रॉन रहना बहुत ज़रूरी है बच्चे के डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि वो उसे प्रोटेक्ट करता है। तीसरा जो हार्मोन है वो है relaxin. Relaxin hormone normal delivery के समय हमारे जो महिला है जिनको लेबर पेन हो रहा है उनके मसल्स को वो फैलाते हैं ताकि बच्चा आसानी से नॉर्मल डिलीवरी हो सके। तो ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन थे जो फीमेल हार्मोन में आते हैं। अब हमारा सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्लैंड है वो है pituitary gland, जिसे कि पीयूष ग्रंथि भी बोलते हैं। तो ये जो pituitary gland है ये हमारे ठीक जैसे कि यहाँ से स्पाइनल कॉर्ड गया हुआ है और एकदम ब्रेन के बीच में मौजूद है, तो ये एकदम ब्रेन के बेस में रहता है, आधार उसके तल पे रहता है। इसका जो वजन होता है, जो एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि pituitary gland का वजन कितना होता है, तो वो होता है जीरो पॉइंट सिक्स ग्राम। और एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है, अंतःस्रावी ग्रंथि, तो उसका आंसर है pituitary gland. लेकिन अगर pituitary gland के ऑप्शन में अगर पीनियल भी आ जाए तो सबसे छोटी होती है पीनियल ग्लैंड, मतलब पीनियल ग्लैंड pituitary gland से भी छोटी ग्रंथि होती है। तो इसका काम क्या है, ये पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है, इसीलिए इसे master gland भी कहते हैं। अब बात करते हैं कि इनमें से कौन-कौन से हार्मोन निकलते हैं, तो इनमें से टी एस एच यानी थायराइड स्टिमुलेटेड हार्मोन निकलते हैं, जिसका काम है थायरॉक्सिन बनाना, और ताकि थायराइड ग्लैंड अच्छे से थायरॉक्सिन बना सके। उसके बाद होता है दूसरा हार्मोन एस टी एच यानी सोमैटोट्रोपिक हार्मोन। ये क्या करता है, हमारी वृद्धि को नियंत्रित करता है, यानी हमारे हाइट का कम होना या ज़्यादा होना इस हार्मोन पे डिपेंडेबल है। उसके बाद आता है एल टी एच यानी कि लैक्टोजेनिक हार्मोन। ये दूध के निर्माण में मदद करता है। मतलब महिलाएं जो बेबी को दूध पिलाती है तो वो दूध के निर्माण में एलटीएच यानी लैक्टोजेनिक हार्मोन मदद करता है। और चौ, जो चौथा है वो है ऑक्सीटोसिन। ये क्या करता है, दूध के स्राव में मदद करता है। यानी जैसे दूध तो बन गया, लेकिन अब जैसे क्या होता है कि बच्चे जब बहुत छोटे होते हैं तो वो दूध को मतलब आसानी से पी सके तो उस समय महिलाओं के शरीर में या मतलब दूध पिलाने वाली जो भी है मैमल्स, उनके शरीर से ऑक्सीटोसिन हार्मोन निकलता है ताकि आसानी से दूध का स्राव हो सके, ताकि छोटे बच्चे भी उसे आसानी से पी सके। और फिर एक और होता है वैसोप्रेसिन, ये पेशाब की सांद्रता को कंट्रोल करता है, यानी पेशाब का गाढ़ा होना पतला होना ये वैसोप्रेसिन के के हार्मोन के कारण होता है। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने मौजूद है, आप इन सारे क्वेश्चनों को अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। आपके फार्मेसी फाइनल ईयर के एग्जाम में इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप इन सारे बातों को, इन सारे नोट्स को अच्छी तरह से अपनी कॉपी में लिख लें और उसके बाद प्रैक्टिस करें, आप ज़रूर पास हो जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। आप इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, अपने दोस्तों के भी शेयर करें और अगर इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।